अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तज्ज़ियों के प्रोग्राम Black and White के साथ मैं हूं मरियम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब Hassan Nisar. हसन साहब, मरियम नवाज़ का कहना है कि नवाज़ शरीफ ने कभी मुल्क पर आंच नहीं आने दी। क्या वाकई आंच नहीं आने दी?
मेरा रब हमें अपनी अमान में रखे इस कौम को। देखो, आँच तो छोड़ो, ये जो इतने अलाव दहक रहे हैं इस मुल्क में, इतनी आग लगी है कदम कदम पे, हर शोबे में, इकॉनमी बर्बाद है, अखलाकियात तबाह है, तो तीन बार वज़ीर आज़म रहने वाले शख्स का इसमें कोई हिस्सा नहीं है। हैरत है, हैरत है। उससे पहले चिमटे रहे पंजाब जैसे सूबे के साथ, इसके बावजूद कभी आंच नहीं आने दी। चलो आंचें देखते हैं। कभी सरूर पैलेस में चिल्ले काटे आंच से बचाने के लिए, फिर एवन फील्ड में बैठे हैं, आज तक कोई पता नहीं है एवन फील्ड कहाँ से आया, क्यों आया। पेंट हाउस पायरेट्स जैसे मजामीन से मुल्क के वकार पे कोई आंच नहीं आई। अल्लाह पाक कबूल फरमा इस झूठ को। रेमंड बेकर की किताब में जो मेरी फेवरेट है, जो कमिश्नों की होश रुबा दास्तानें, और उसने बेनज़ीर भुट्टो को भी स्पेयर नहीं किया, ये ज़हन में रखें। दो ही मेन फिगर्स हैं उस किताब में, दो ही मेन विलन्स हैं। अच्छा, रेमंड बेकर की किताब वो एक्लीज हील, उसमें जो कमिश्नों की होश रुबा दास्तानें लिखी हैं, इससे भी मुल्क की वकार पे, वकार होता तो वहाँ चाहती ना। खैर, सुप्रीम कोर्ट पे हमला और चंद बेचारे टाउट या वर्कर्स किस्म के लोग नाअहल हो गए, खुद साफ निकल गए। आर्मी चीफ, Pakistan के आर्मी चीफ के तैयारे का रुख दुश्मन मुल्क मुल्क की तरफ मोड़ने की साजिश कर करके एक बट साहब को पता नहीं सप्लाई, he was not soldier, वो जो एक सही मानों में होता है, जाली तमगे लगाने से भी कोई आंच नहीं आई। दस साल का मुआहदा करके भाग जा भाग जाने के बाद फिर उस टेम्परिंग के नहीं इतने साल का नहीं इतने साल पकड़े भी गए। अच्छा, जस्टिस कयूम के साथ वो फहाशी की जद में आता है, वो जो गुफ्तगू है। अच्छा, तो उससे भी कोई आंच नहीं आई, उससे भी बदकिरदारी आम नहीं हुई, उससे भी मुल्क की अखलाकी हालत को ज़ोफ। अच्छा, चांगे मांगे, उससे भी अखलाकी दिवालिया नहीं निकला इस मुल्क की सियासियात का। अफवाज के मुरैल पर भी आंच नहीं आने दी। ये पिछले दिनों की चंद महीने पहले की हमारी याददाश्तों को कोड़ है।
किस जबान में, किस लहजे में, किन किन लोगों के बारे में। चंद महीने पहले, पहले की बात है, हमारी याददाश्तों को, हमारे दिमागों को कोढ़ चल गया है, आंच नहीं आई। कभी सियासी हरीफ ख़वातीन की बेहुरमती, उनकी तसावीर जहाज़ों से गिराई गईं, और कौन जिनके दामनों में पनाह लिए बैठे हैं, माओ जैसी नुसरत भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो, कोई आंच नहीं आई। तो ये I don't know, मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता। इतना भरोसा है अवाम की जहालत पे, इनकी याददाश्त पे चले हुए कोढ़ पे इतना भरोसा है इनको, सरेआम ऐसी ऐसी बातें कर देते हैं जिनका कोई वजूद ही नहीं। सादा बात, घर का सरबराह वो नहीं अपने आप को बरी ज़िम्मा करार दे सकता। तीन बार वजारत उज़्मा, पंजाब पे मुसलसल कब्जा, एस्टैब्लिशमेंट की मुकम्मल पुश्तपनाही, ये कुछ कुछ तो हिस्सा है हुजूर आपका, लेकिन नहीं, मुकर जाओ। हमारे एक सीनियर होते थे अब्बास अतहर शाह जी कहते थे, जर्नलिज्म में बड़ा नाम है उनका, वो क्या करते थे, ये जिंदगी में ढिटाई सबसे आला चीज है, रंगे हाथ भी पकड़े जाओ मुकर जाओ। और वो एक दो मिसालें भी दिया करते थे जो मैं दे नहीं सकता। जी
ठीक है हसन साहब, मरियम नवाज ये भी कहती हैं कि 26 साल में बनाई गई जमात 26 मिनट में किरची किरची हो गई है, जबकि मरियम औरंगजेब ने कहा है कि पीटीआई से रूह निकल गई, बुत बाकी रह गया है। दोनों मरियम्स के अलग अलग बयानात पर आपका मुश्तरका तबसरा।
देखो, अच्छा दोनों मरियम है यार, ये क्या हमारी यम इमरान के लफ्ज़ में से एक अगर लफ्ज़ निकलता है तो वो मार भी है बीच में। अच्छा देखो, it is never the end till it is the end. पढ़े लिखे लोग होते हैं, इनको पता होता। भुट्टो मार दिया, पीपल्स पार्टी है, पॉलिटिकल पार्टी इस तरह किरची किरची, अच्छा दूध का दूध पानी का पानी, ओ, पता नहीं क्या मैली आंख आहनी हाथ, ये चंद लफ्ज इनको आते हैं, वही इस्तेमाल कर रहे हैं। भाई रूह निकल गई, बुत रह गया, फलाना हो गया, टमकाना हो गया। असल बात, मोटी बात यह है, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का की जो रूह होती है वो कोई इंडिविजुअल नहीं होता। आज भी बेच रहे हो ना मुस्लिम लीग के नाम को, तो Pakistan का खालिक तो कब का जा चुका, आज भी उसका नाम बेच रहे हो, उसकी मुस्लिम लीग का नाम बेच रहे हो। तो खुदा का खौफ करो। पॉलिटिकल पार्टी की जो इंसान तो मौत तो लिखी पड़ी बात है, उसकी रूह होता है उसका वोटर। इस पे कोई एकेडमिक किस्म की अपने दरमियानी कोई डिस्कशन रख लो ताकि आप लोगों को पता चले कि वेयर do you stand, आपकी असल औकात क्या है, सूरत हाल क्या है। तो ये रूह जो है पॉलिटिकल पार्टी, ये तो वोटर होता है, चूंकि वोटर जिंदा रहता है। कमाल की बात है। पीपल्स पार्टी का आज वो वोटर नहीं है जो जब पीपल्स पार्टी का कयाम हुआ जो उस वक्त था वो तो नहीं है। मैं तो उस वक्त वोटर भी नहीं था, मैं तो I was a small kid. ये चलते रहते हैं। इसी तरह ख्वास जो होते हैं, अशराफिया मरती है, बिलाखिर मरती है, अवाम कभी नहीं मरते। इसी तरह वोटर भी कभी नहीं मरता, वो रूह होती है। सो इसका वोटर आज है, कल कोई और होगा, परसों कोई और होगा। पॉलिटिकल पार्टी देखो, ये वोटर कहाँ है आने वाला वक्त बता देगा।
ठीक है,
ये इस वक्त लोगों को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो रिपीट कर रहे हैं ना गोएबल्स वाला फलसफा कि इतनी बार रिपीट करो कि झूठ भी सच लगने लगे, लेकिन नहीं होना। मुझसे पूछ लो, ये नहीं होना। और मैं इतने यकीन से ये बात इतनी बार कर रहा हूं तो जाहिर है मेरे जहन में है कि मुझे कल एम्बेरसमेंट ना हो, तो मैं तो नहीं गलत बात करूंगा। बाकी अल्लाह बेहतर जाने। धांधली करोगे, कोई वारदात करोगे, एक्सपोज हो जाओगे, मजीद एक्सपोज हो जाओगे, मजीद जलील खार हो जाओगे, फिर कुछ देर और बाद फिर खेल और तरह का शुरू हो जाएगा। ये नहीं होना। तो हमें किरची मिर्ची ये ख्वाहिशें हैं, बंदा तो मैटर ही नहीं करता कोई। एक ख़ास साउंड बैरियर जब टूट जाता है, बंदे तो आते जाते रहते हैं,
ठीक है,
बंदे इंसान की तो कोई औकात नहीं।
सही,
चलो माओ ज़ेदोंग जिंदा है दुनिया की, मतलब जो इस वक्त सुपर पावर की रेस में अगर कोई नेक टू नेक इस वक्त जा रहा है, तकरीबन पूरी तरह नहीं अभी, चाइना माओ ज़ेदोंग कब का, चो एन लाई कब का, तो ये इनको या ना पढ़ते पढ़ते है नहीं, ये तारीख शारीख से वाकिफ नहीं है, या झूठे बहुत हैं, दो ही बातें हो सकती हैं। आगे चलें आप।
ठीक है। हसन साहब, दूसरी तरफ वज़ीर आज़म साहब का कहना है कि चेयरमैन पीटीआई दुनिया को जाली खबरें दे रहे हैं।
यार मुझे तो रोना आता है बाज़ औक़ात, ये इतनी बोदी, इतनी खोखली, इतनी भुरभुरी सी बात करते हैं। देखो, एक आदमी जिसका वज़ीर आज़म ने जिक्र किया है, वो दुनिया भर को जाली खबरें बेच रहा है।
और ये तेरह जमातिये कितने चंडे हुए, कितने तजर्बाकार, कितने कुन्ने, कितने मीसने, ये सारे के सारे दुनिया को असली खबरें नहीं बेच पा रहे। नालायकी किसकी है? जिसका जिक्र कर रहे हैं वो अकेला ही इतनी बड़ी वारदात डाल रहा है। तो तुम क्या कर रहे हो भाई? क्या कमा रहे हो? पूरे मुल्क के वसाइल तुम्हारे डिस्पोजल पे, सवाबदीदी फंड जो अपने बंदों को इतना नवाजा, इस भूख नंग में जहां लोग भूखे मर रहे हैं, आप अपने लोगों को फाइनेंशियली स्ट्रेंथन कर रहे हो ताकि वो अगले इंतखाब में को वारदात डाल सकें। तो ये तो आपकी नाअहली और नालायकी, बेवकूफ़ी, नातजर्बाकारी, अनाड़ीपन का एतराफ़ है। हुजूर, एक आदमी झूठ बेच रहा है, आपसे इतनी बड़ी फौज के साथ तेरह जमातें हुए, इतना तजर्बा हर हुकूमत में गुजरे है, तुमसे सच नहीं बिक रहा। तो फैसला करो मुजरिम कौन है। जी
हसन साहब, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यह भी स्टेटमेंट दी है कि मुल्क दहशत गर्दों से पाक हो गया है।
ये पता है, एक ज़माने में घटिया किस्म की पंजाबी फिल्मों में कुछ डायलॉग चल चलते थे, अब उनको रिपीट करते हुए भी शर्म आती है। वो हमारे यहाँ फिल्म इंडस्ट्री तो फौत हो गई, अब ये आ गए हैं इस तरह की दहशत गर्दों से पाक। ओ गुर्बत से बड़ी दहशत कोई नहीं। हमारे हुजूर ने अफलास से पनाह मांगी है, ये किसी भी जुर्म तक गुर्बत। तो तुम्हारे ही लोग कह रहे हैं कि अस्सी फीसद, ख्वाजा साहब कल ही बात कर रहे थे हम, लोगों को रोटी नहीं नसीब हो रही, पावर्टी लाइन से नीचे गिर गए, पता नहीं कितने करोड़ कितने करोड़ बेरोजगार। ये दहशत ये दहशत गर्दी नहीं है, ये असल दहशत गर्दी है। खुशहाल बंदा हो, अच्छा वेस्ट में जाओ, कोई सियासत पे थूकता भी नहीं, सियासतदानों पे थूकता भी कोई नहीं, उनके बारे में बात ही नहीं करता। यहाँ शुगल ही एक है, यहाँ एक ही एंटरटेनमेंट है कि अपने लुटेरों के बारे में गप्पें लगा के लोग अपना रांझा राजी कर लेते हैं। मुझे नहीं समझ आती, कमीशन, किकबैक, रिश्वत, हराम, ये दहशत गर्दियां हैं ही नहीं। यानी लोगों को पिछहत्तर साल बाद तुमने अनपढ़ रखा हुआ है। मैं डिग्री याफ्ता लोगों को भी अनपढ़ों में शामिल करता हूं because of your quality education. मेरे पास मैस कम्युनिकेशन के इतने बच्चे आते हैं, और सुनो एक बात, मैं इतना मैं हैरान हो जाता हूं। मैं उन्हें कहता हूं कि बेटा लिटरेचर पढ़ा करो, उर्दू में फलां फलां, बाहर के फलां, रशियन फलां, अच्छा तो मोपसा फलां, मैं जो इधर उधर जो मुझे याद आते हैं, मैं कहता हूँ बेटा इनको पढ़ा करो। तो पता है वो बच्चे क्या कहते हैं, मैस कम्युनिकेशन के बच्चे वो मुझे कहते हैं अंकल हम तो मैस कॉम के स्टूडेंट हैं। फिर मैं उन्हें समझाता हूँ कम्युनिकेशन किसी जबान में ही करनी है ना, उस जबान पे भी थोड़ा बहुत कोई अबूर होना चाहिए या नहीं? तुम्हें तुम्हारा एक्सप्रेशन खूबसूरत होना चाहिए। नहीं, इतनी अकल नहीं है उनमें। अपने टीवी देख लो, अपने चैनल्स, ये जो नीचे टिकट्स चल रहे होते हैं, ऐसा ऐसा मज़का खेज वो होता है इनका, वो इमला इनकी घटिया। वजह, तुम पढ़े लिखों के नाम पे जाहिल प्रोड्यूस कर रहे हो। इससे बड़ी दहशतगर्दी क्या हो सकती है? और याद रखना, प्रोनाउंसिएशन, हाल तो ये है तुम्हारा साबिक वजीर आजम भी सॉवरेंटी को सॉवरेनिटी कहता है, यहां लोग फौज को फौज कहते हैं। तो ये दहशतगर्दियां नहीं है को खुदा का खौफ करो। ये जब तक नापाक जहनीयतों से, नापाक अमाल से इस मुल्क की जान नहीं छूटती, ये Pakistan सिर्फ नाम का रहेगा। इसको पाक करना है तो और बहुत सारी दहशतगर्दी हैं, दहशतगर्द जाते रहे, दहशतगर्दी खत्म हो गई। दहशतगर्दी तो कदम कदम पे है। थाने चले जाओ, ओ हुलिया बदल के जाना भाई साहब, वजीर आजम देख के तो कब्र में पड़े उनके बुजुर्ग भी कांप जाएंगे, जिस तरह के हम लोग हैं। इंटिमिडेशन का मुआशरा है, रोब दबदबा फलाना ढूंढ। इंसाफ, मोहब्बत, शफकत, रहम, सिला रहमी, अदल, एहसान, इन पे तो कब की लानतें भेजी जा चुकी हैं। तो ये दहशतगर्दियां नजर नहीं आती। दहशतगर्दी से पाक हो गया, थानों में दहशतगर्दी क्या क्या नहीं होता। थाने क्या करते हैं? थानों के की नीलामी के बारे में सुन सुन के हम जवान हुए, मुझे नहीं पता होती है कि नहीं होती है। इस मुल्क में मेरिट है? बताओ मुझे। मेरिट था तो तुम्हारे बड़े भाईजान ने भाई साहब साठ साठ साल के पटवारी और नायब तहसीलदार कैसे भर्ती किए? बस करो यार, बस करो, रहम करो इस मुल्क के लोगों पे, फिर अल्लाह तुम पे रहम करेगा और फिर ये तजलील नहीं होगी जो इस मुल्क की कर छोड़ी आप लोगों ने। आप लोगों से मुराद एक कम्युनिटी है पूरी की पूरी। ये ख्वाजा आसिफ का ही बयान यार, अपने बंदों का ही, अब्बासी साहब का सुन लो, कभी मिफ्ता का सुन लो, ख्वाजा आसिफ तो आपके साथ है ना। चलें
ठीक है हसन साहब, आगे चलते हैं।
हम्म,
आसिफ जरदारी ने एक बड़ा ज़बरदस्त मुआशी फार्मूला दिया है कि पहले लोगों को अमीर करो और फिर टैक्स लगाओ। वैसे क्या ऐसा होगा कभी?
नहीं पता नहीं इस मुल्क में कभी कुछ होगा या नहीं होगा, वो तो मैं नहीं जानता, लेकिन बुनियादी तौर पे फलसफा भी यही है। देखो बात सुनो, हुकूमत को मुझसे टैक्स, देखो एक आदमी है, उसकी आमदनी है पचास हजार, उसके अखराजात हैं एक लाख। अगर तो हुकूमत वक्त उसका वो खलीज पूरी करती है, उसका वो जो डेफिसिट है पूरा करती है, तो फिर जब वो एक लाख की बजाय दस लाख या बीस लाख या पचास लाख कमाता है तो ठोक के टैक्स लो। लेकिन अगर जरूरत है किसी की पचास हजार, इनकम है उसकी तीस हजार और तुम कुछ नहीं कर रहे, कीमत चुका रहे हैं उसके बच्चे, तुम कौन होते हो टैक्स लेने वाले? किस मुंह से लेते हो? वो जगह टैक्स है। टैक्स देखो, मेरी जरूरियात हैं, मुझे इलाज, बुनियादी बुनियादी हकूक की बात कर रहा हूं, मुझे इलाज चाहिए, मुझे तालीम चाहिए, वो तुम तो करते ही कुछ नहीं। मेरे बच्चों को तालीम चाहिए, मुझे इलाज, रोटी कपड़ा मकान जो भुट्टो बेच गया इतनी देर पहले, उस उसमें से किसी चीज़ का वजूद नहीं, वो आपके बुनियाद आपके आइन के इस मस्खरी किताब में लिखा हुआ है। किस खुशी में टैक्स लेते हो? और बच्चे की तो टॉफी पे भी टैक्स है। ये जो छल्ली बिकती है ना, भुट्टा जैसे कहते हैं उर्दू में, इस पे भी टैक्स है। तो ये बुनियादी तौर पे पहले लोगों को इस काबिल तो करो, पहले भैंस को या गाय को इतना चारा या वो वंडा वंडा वो क्या होता है वो खिलाओ, और फिर तुम भैंस को भूखा रख के उसका दूध निचोड़ते निचोड़ते अब उसका खून निचोड़ रहे हो, तो बात तो आ, आ, कोई जरदारी साहब ने कोई नया फलसफा नहीं दिया। ये याद रखना, बहुत पते की और उसूली बात है। एक रियासत जो किसी भूखे को रोटी नहीं दे सकती, किसी बीमार को इलाज नहीं दे सकती, किसी बेसहारा को छत नहीं दे सकती, टैक्स कैसे लेगी भाई? मुझे दिया क्या था जो मुझसे लेना है? एक लतीफ़ा याद आ रहा है, लेकिन है वो थोड़ा डिफरेंट सा। एक ख्वाजा सरा से कोई पूछा गया था कि भाई हिसाब दो ये वो, तो उसने कहा मैंने क्या हिसाब देना, खैर छोड़ो उसको। तो ये बिल्कुल बुनियादी बात है। आसिफ जरदारी ने जो बिल्कुल कहा ठीक कहा, लोग खुशहाल होंगे इस मुल्क से, उनकी जुड़त में, मोहब्बत में, अपनाइयत में इजाफा होगा, वो खुशी से देंगे। वो बच्चे थे हम पैंसठ की जंग में, एक आना टैंक को इस तरह का था, रोज पॉकेट मनी मैं और मेरे क्लास फेलो डालते थे डब्बे में, ना अकल ना शऊर, स्कूल गोइंग बच्चे थे पैंसठ की जंग में, रोजाना अपना पॉकेट मनी उस डब्बे में, पता नहीं क्या आना टैंक या कोई इस तरह का डब्बे बने होते थे, मुझे नहीं पता था, वो भी शायद फ्रॉड ही होगा, उन लोगों ने अपना कुछ आमदनी का सिलसिला किया हो, मुझे नहीं पता। बट मुल्क माँ के साथ मोहब्बत ना करे आदमी, माँ की चुन्नी बेच खाए, ये कैसे हो सकता है? तो माँ बन के तो दिखाए रियासत।
छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। Welcome back. Hasan साहब, सुप्रीम कोर्ट के दो रुकनी बेंच ने जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में पनामा पेपर्स में 436 पाकिस्तानियों के खिलाफ दरखास्त पर समाअत शुरू कर दी है। अमीर जमात इस्लामी ने 2016 में पनामा पेपर्स में सामने आए 436 पाकिस्तानियों के खिलाफ तहकीकात के लिए दरखास्त दायर की थी।
ये अपना मरियम मुझे ये ये छप चुका है ये सारा कुछ। मेरा ख्याल है इनमें से जो मुझे नहीं पता कितने फीसद लोग शायद मुल्क छोड़ के वैसे ही चले गए हों। जिन्होंने ये वारदातें की हैं उनके तो घर बार असल में तो बाहर हैं। मुझे नहीं पता कि उनमें से कितने लोग अवेलेबल होंगे, कितने निकल गए होंगे, चूँकि इस तरह की खबर तो आनी नहीं चाहिए थी। आप आज सवाल पूछ रहे हो, मैंने तो काफ़ी दिन पहले पढ़ा है, उनका क्या है? उनमें से बेशुमार के पास तो शायद अपने जहाज़ होंगे। लेकिन बहरहाल सिराजुल हक साहब की सुनी गई है सात साल बाद, वो कहते हैं पता नहीं क्या पटहरन की भी सुनी जाती इतने साल के बाद तो। और कमाल ये है कि इन दूसरे जो दरख्वास्त गुजार थे एडवोकेट तारिक हसन, वो बेचारे फौत हो गए इंसाफ की तलाश में इस मुल्क में। और सुबहान अल्लाह, वैसे इसका भी जवाब नहीं, ये भी हमारे मुल्क का ही एजाज़ है, ये इस्लामी जमहूरिया Pakistan का एजाज़ है कि वो एक दो चार को पता नहीं, मुझे नवाज शरीफ के अलावा कोई आए थे उसमें नहीं आए थे, तो वो इतने चार सौ छत्तीस वो उनका पता ही कोई नहीं, दरख्वास्तें भी दी गई, किसी को होश ही नहीं। सुबहान अल्लाह, कैसा कैसा निज़ाम है चिमटा हुआ इस मुल्क के बदनसीब शहरियों को। असल में मैं मैं ये समझता हूँ कि Pakistan की अगर सिर्फ एक वजह शोहरत हो कि यहाँ जो हराम खाएगा वो बच के नहीं जाएगा। यही ये अकाउंटेबिलिटी अब अगर शुरू होती है, मुझे नहीं पता इसका कोई बनेगा नहीं बनेगा। Pakistan में चीज़ें रिवर्स भी हो जाती हैं, उल्टा सीधा भी हो जाता है, मुझे कोई दिलचस्पी है नहीं, लेकिन बज़ाहिर एक गोंगलुओं से अच्छे तरीके से मिट्टी झाड़ी जा रही है, देखते हैं क्या होता है, नतीजा निकलेगा तो मेरे जैसा आदमी इसको सेलिब्रेट करेगा, अदरवाइज it's another nonsense. मतलब आप करके देख लो, एक ड्रिल, एक एक्सरसाइज है। अच्छा, लेकिन एक बात कि जिस तरह निपटा जा रहा है फौजी तनसीबात पे हमले करने वालों के साथ, उतनी ही सख्ती से इन लोगों के साथ निपटा जाए, क्योंकि याद रखना मईशत पे हमला मुल्क पे हमले से बदतरीन होता है, ये अंदर से खा जाता है यह हमला। नेपोलियन मिलिट्री जीनियस है, याद रखना, वो एक्सेप्शनली ब्रिलियंट आदमी था, बहुत नीचे से ऊपर गया और ये वो वगैरह वगैरह। उसका एक जुमला मैंने कहीं पढ़ा या उससे मंसूब है कि उसने कहा था कि फौजें जो हैं पेट के बल रेंगती हैं, क्या फौजें पेट के बल रेंगती हैं, मतलब क्या? मजबूत इकॉनमी, पेट भरा, वो तो सिंबल है ना एक। और आज की दुनिया में सबसे बड़ी लग्जरी है ही असला। ये बहुत बहुत महंगी तरीन चीज़ है। वो कुछ लोग कह रहे हैं ना कि 2050 में जो है डेथ जो है वो ऑप्शनल हो जाएगी, जो नहीं जो अफोर्ड कर सकता है वो उसको मौत नहीं आएगी। मुझे नहीं पता वो कितनी महंगी होगी, लेकिन आज की दुनिया में असला असलहा बेतहाशा, तो ये तो अंदर से मारने वाले लोग हैं। आप दुश्मन को आमने सामने की सूरत में तो सॉर्ट आउट कर लोगे, जो दरख्त अंदर से खाया गया उन लोगों के साथ अगर कोई आपने वीवीआईपी सलूक करने हैं, मेरा ख्याल है कि फेटल होगा।
बेनज़ीर की सालगिरह के दिन आसिफ अली जरदारी ने लाहौर में जलसे का ऐलान किया है, क्या समझते हैं जलसा कामयाब होगा?
देखें, बात सुने, डिपेंड करता है how they handle it, लेकिन हालात बहुत साजगार हैं। देखो, मौसम बहुत अच्छा हो, मट्टी बहुत अच्छी हो, तीन चीज़ें होती हैं अच्छी क्रॉप के लिए: मौसम, मट्टी, पानी। तीनों चीज़ें अच्छी हैं। किसान मेरे जैसा भौंडा है, चवल है, उसको काश्तकारी का तजर्बा ही नहीं, जरदारी साहब के पास है। सो हालात तो उनके हक में है। उसकी वजह है, मैं सादा पीटीआई का वर्कर जो है वो और टाइप का वर्कर है, वो दुकानदारों के पास नहीं जाएगा। वो अगर इंतकाम लेने के लिए निकला तो वो पीपल्स पार्टी की तरफ जाएगा, क्योंकि इनके लिए तो इस्तिलाह जाले की इस्तेमाल होती है, उनके लिए इस्तिलाह इस्तेमाल होती थी टाइगर्स। ये तो दुकानदार टाइप लोग हैं, इनका वोटर भी वही है, इनका सपोर्टर भी वही है। अच्छा, और कमाल की बात है, पाकिस्तानियों में अब इतना दमखम आ गया कि वो भी नहीं रहे, लेकिन जाहिर है को माड़े मोटे तो थोड़े बहुत तो होंगे। अच्छा, उसने तो नहीं जाना। और याद रखना, दो बातें मैं आपको बताऊंगा। जरदारी की इन्होंने जबान काटी थी, वो बलोच बच्चा है, वो इनकी सियासी शारक काट चुका है। मेरा ख्याल है गलत हो सकता है भाई, मुझे कोई इल्हाम तो नहीं उतरते, अल्लाह माफ़ करे, मैं तो एक ऑर्डिनरी से आया हूँ, सीनियर तज्जिया निगार, मुझे तो एक लफ्ज़ से बड़ी नफरत है भाई। जवानी में मौत ना हो जाए तो आप बड़े बड़े सीनियर हो जाते हैं, ये एक फजूल सी टर्म है। खैर, तो हम तो कोई अक्लमंद लोग नहीं हैं। जरदारी ने जबान के जवाब में इनकी सियासी शारक काट दी है। यहाँ एक बात सुन लो, किसी बलोच बुजुर्ग से, बलोच बाबे से पूछा किसी ने कि बाबा जी इंतकाम कब तक लेना चाहिए? सुनो, बलोच की नफ्सियात है। तो उसने कहा कि बेटा ये तेल के मटके में, बड़ा मटका नहीं होता, एक ज़माने में होता था घरों में, अब तो वो दिखाई भी नहीं देता। तेल के मटके में बाजू डालो, जब पूरा बाजू डाल चुको फिर उसको निकालो, उसके साथ एक बड़ा मटका हो तिलों का, फिर वो उसमें डालो। जितने तिल तुम्हारे बाजू के साथ लगें, वो तेल के साथ चिपकें, उतने सौ साल। इंतकाम ये होता है बलोच का। तो अब अच्छा, ये लाहौर में, में रीलॉन्च अगर ये करें, एक दो बड़ी खूबसूरतें खूबसूरत किस्म की हरकतें की हैं इन्होंने, पता नहीं बिलावल गया है या ख़ुद जरदारी साहब गए हैं, वो शाहिदा जबीन जिसके भाई ने बड़े दलेरी से जान दी थी, इस तरह के वर्कर्स को, उनके ख़ानदानों को जगाएं, लोगों के पास जाएं। और ये पीटीआई के एक वर्कर का भी ना मिजाज इनके साथ, क्योंकि ये ये एमी थड़िए नहीं है,
ठीक ठीक
ये एग्रेसिव किस्म के ख़ास तरह के लोग हैं, एमी तो नहीं इनको जियाला कहते थे।
सही
तो एक ख़ास परसेंटेज भी अगर इन्होंने अट्रैक्ट कर ली, या पीटीआई का वर्कर इंतकामन इनके साथ खड़ा हो गया, तो समझे इनका तो नामो निशान मिट गया। वो अपना हिसाब बाद में बे, बेबाक कर लें। और पीटीआई के अगर बंदे को, अगर उनको अकल हो, वो इनसे इनसे इंतकाम, जिन्होंने ज़बान काटी, जिन्होंने बेनज़ीर भुट्टो की कैरेक्टर असैसिनेशन की, बेगम नुसरत भुट्टो की कैरेक्टर असैसिनेशन की और पंजाब में नकब लगाई, मैं कामयाबी की बात नहीं कर रहा, नकब लगाई, तो वो इससे बेहतर इंतकाम तो हो ही नहीं सकता।
ठीक है, वैसे
बाकी देखते हैं, I don't know इनकी स्ट्रेटजी क्या है, करते क्या हैं। जी
ठीक है, आने वाले वक्त में पता चल जाएगा। हसन साहब, जरदारी साहब ने ये भी दावा किया है कि पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर सौ अरब डॉलर तक पहुंचा दूंगा, क्योंकि मैंने जेल में मईशत पर बहुत सी किताबें पढ़ी हैं।
देखो, बात सुनो, मैं नई बात नहीं कर रहा। मैं अपने इसी प्रोग्राम में तकरीबन एक साल पहले और उससे पहले किसी और चैनल के प्रोग्राम में मैंने दो तीन दफ़ा ये बात की है कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में आसिफ अली जरदारी वो वाहिद आदमी है who can turn the tables. क्या कह रहा हूं, बड़ी जिम्मेदारी से ये बात कर रहा हूं। He is the only one who can rescue. लेकिन अब लेकिन के बाद कहानी और शुरू होती है, अगर वो अपनी तरजीहात बदल दे।
He is the only one, the only politician in this country who can turn around. जिसे कहते हैं ना turning the tables, he is the only one who can do it. उसके पास विजन है, डेप्थ है, स्मार्ट, फलाना टमकाना, जो कि बड़ा ज़बरदस्त पैकेज है आसिफ अली जरदारी, याद रखना। उसकी ज़िंदगी की फतूहात लोगों की नज़रों में जो एक दो है ना, मोटी नहीं, वो कहानी और है, बड़ा श्रूड बलोच है। लेकिन अगर वो तरजीहात बदलते हैं,
सही।
इस उम्र में तरजीहात क्या होनी है? एक ही एक बेटा है, ब्रिलियंट है, आला है, पढ़ा लिखा है, तो वो फोकस करे उस पे, उसकी ग्लोरी, उसकी सक्सेस पे। उसको पीछे बैठ के गाइड करे, फलाना करे, टमकाना करे, तो तुम तमाशा देख लो। ये मेरा दावा है। इनको अगर मिल जाते हैं तो मैं ये मैं ये बात कर चुका हूं। मैं आज आपके इस आ, सवाल के जवाब में ये बात नहीं कर रहा। मैं तकरीबन एक साल डेढ़ साल पहले दो जगह, एक तो अपने ही प्रोग्राम है और इससे पहले भी मैंने एक बात की और लोगों को बड़ी अजीब लगी थी।
जी, आप कह चुके हैं पहले भी।
एक ज़माने में याद रखना, जब नवाज शरीफ और बेनज़ीर का टकराव था बहुत बड़ा, तो मैंने कहा था, आ, हाँ उस ज़माने में इरशाद हक्कानी साहब ने लिखा कि ले दे कर लें, गिफ्ट टेक कर लें। मैंने कहा क्यों मरवाना है लोगों को, ये रीछ और कुत्ते की लड़ाई है, इनको मरने दें आपस में, आप क्या उल्टा मशवरा दे रहे हैं। अच्छा, वो हक्कानी साहब ने मेरे साथ मिलके गिला किया। जब मैंने बात एक्सप्लेन की तो वो हंस पड़े, कहते हैं हाँ you also have a logic, ये वो। अच्छा, ये एक ज़माने में जब ये डैगर्स ड्रॉन थे दोनों, बेनज़ीर भुट्टो मरहुमा और नवाज शरीफ, तो मैंने लिखा कि वो वक्त दूर नहीं है जब ये एक ट्रक पे इकट्ठे होके ये डेमोक्रेसी की रेस्टोरेशन की तहरीक चलाएंगे। लोगों ने बड़ा मजाक उड़ाया, हो यार क्या बात कर रहे हैं, ये तो जानवरों की तरह लड़ रहे हैं और फलाना ढिमकाना। फिर मीसाके वो क्या क्या कहते हैं, मीसाके जमहूरियत भी हुआ।
मीसाक़ जमहूरियत, मीसाक़ जमहूरियत।
जो ट्रक पे नहीं चढ़े, ट्रक तो एक सिंबल था कि इकट्ठे होंगे ये, छितर खा के, छितर खाए, इकट्ठे हुए। आज मैं ये बात कर रहा हूं, इसको भी याद रखना। चलें देखते हैं।
ठीक है हसन साहब, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, देखते रहिए black and white. Welcome back. Hasan साहब, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आमों का तोहफा देते हुए तुर्किया की खातून अव्वल को कहा, आधे आम आपके हैं और आधे मोहतरम भाई साहब के।
ओ यार ये टिपिकल ग्वाल मंडी, ਅੱਧੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਧੇ ਭਾਬੀ ਨੇ, हैं ਭਾਬੀ ਦੇ, ਕਿਤੇ ਲੜ ਹੀ ਨਾ ਪੈਣਾ ਆਪਸ ਵਿੱਚ, हैं आम खाते खाते दोनों मियाँ बीवी लड़ पड़े, नौबत अल्लाह माफ़ करे, पता नहीं कहाँ पहुंच जाए। क्या है ये एक्सप्रेशन?
आधे ਤੁਹਾਡੇ बारे ये टिपिकल, ये हमारा एक टिपिकल किस्म का गवाल मंडी सेंस ऑफ ह्यूमर और फलाना ये वो, तो वो है जी ਵੰਡ ਖਾਓ ਤੇ ਖੰਡ ਖਾਓ, ਐਵੇਂ ਲੜਨਾ ਪੈਣਾ ਆਪਸ ਵਿੱਚ। और क्या है ये?
सही।
ये आधे आपके हैं, आधे फलाने हैं, टमकाने हैं, छोड़ो ये कौन सा कोई
हसन साहब, वज़ीर इत्तलाआत मरियम औरंगज़ेब फरमाती हैं कि नवाज शहबाज और तुर्किया के सदर की बॉडी केमिस्ट्री बहुत ज़्यादा मिलती है।
यार देखो बात सुनो, अपना कोई मक्खनबाजी मस्काबाजी ये सारे हमारे ये हमारी पॉलिटिक्स का हिस्सा है। और दूसरी मुझे नहीं पता कि इन खातून का बैकग्राउंड क्या है, कोई हिस्ट्री वगैरह इन्होंने पढ़ी है नहीं। हमारा और तुर्कों का कोई अंडरस्टैंडिंग हो सकती है, केमिस्ट्री नहीं मिल सकती है। याद रखना, हमने सदियों की गुलामी काटी है, उन्होंने तीन बर्रे आजमों पे हुकूमत की है 600 प्लस साल। ਐਵੇਂ अच्छा, हम तो ਐਵੇਂ में रिश्तेदारियां गांठने चल पड़ते हैं। वो जात बरादरी में दुश्मनी है, मैं कोई जट है, कोई गुज्जर है, कोई राई है, कोई फलां है, टमका है, रिश्तेदारी तारिक बिन जियाद के साथ, वो बरबर है, कोई लेना देना ही कोई नहीं। अच्छा वो फुफी दा पुत्र है जी सलाउद्दीन अयूबी, भाई वो कौन है, तकरीत में पैदा हुआ, वो कुर्द था, वही इस तरह का अजीब गरीब से ही लोग हैं हम, ਐਵੇਂ रिश्तेदारियां गांठने चल पड़ते हैं। वही अपनी हिस्ट्री देखो, अपनी औकात देखो, अपना आगा पीछा ये वो वगैरह वगैरह। अच्छा अब ये जो है तुर्कों के साथ बड़ी केमिस्ट्री, और किस गल दी केमिस्ट्री, किस बात की? Understanding, diplomacy, it is different. Chemistry आपकी उनके साथ क्या मिलनी है, उनकी तारीख और है, आपकी तारीख और है। तो ये बस ठीक है, अब यहाँ तो है ना, हाँ, बल्कि अंडरस्टैंडिंग भी नहीं हो सकती। केमिस्ट्री तो बड़ी एक खूबसूरत अजीब चीज़ है। क्या आपको बैरून मुल्क कोई गैर मुल्की किसी एयरपोर्ट पे मिलता है, घंटा दो घंटे आप ट्रांजिट में रहते हैं, you become friends, you exchange telephone numbers. और एक तवील मेरा मेरा सऊदी अरेबिया में एक मदा मेरा दोस्त बन गया, मेरा एज ग्रुप का था, उसकी मौत तक ताल्लुक रहा। तो ये इस तरह नहीं होता, अंडरस्टैंडिंग भी नहीं कहना चाहिए, वो डिप्लोमेसी कहो आप, अंडरस्टैंडिंग भी। अच्छा या तो जी मैं और आप हॉस्टल में इकट्ठे रहे हैं, हैं स्कूल में इकट्ठे थे, फिर कॉलेज में इकट्ठे रहे, फिर यूनिवर्सिटी में इकट्ठे रहे, फिर तो चलो कोई अंडरस्टैंडिंग भी, क्या कुछ भी नहीं है, ਐਵੇਂ ਲੋਲੋ पोपो है सारा। अब ठीक है, आपने को दाना तो उनका चुनना होता है, और इसमें क्या है, वो इकट्ठे बैठ के ਨਿਹਾਰੀਆਂ ਖੱਦਾਂ ਖਾਧੀਆਂ ਹੋਣ तो बस ठीक है। अदरवाइज क्या केमिस्ट्री बड़ी मिलती है, और कैसे केमिस्ट्री मिलती है? अर्दवान का बैकग्राउंड देखो, इनका बैकग्राउंड देखो, वो और तरह का आदमी, ये और तरह के लोग, पूरी तारीख मुख्तलिफ है। कहाँ तुर्कों की तारीख हो, खुदा का खौफ करें।
ठीक है,
पता नहीं है पढ़ पढ़ते नहीं तो कम से कम ड्रामे शरामे ही देख लो। ये सीरियल मीरियल जो चलते हैं, मैं पहले तोहरल था और फलाना, मेरा चूँकि फेवरेट सब्जेक्ट है तुर्कों की तारीख के। मैंने एक बार अपने को तुर्क दोस्तों को कहा था, मैंने कहा मुझे ना बताओ इन चीज़ों के बारे में, मैं तुमसे ज़्यादा जानता हूँ। तो वो पोलाइट लोग हैं, डिसेंट लोग हैं, एक दूसरे को देख के मुस्कुराए। उसके बाद जब पाँच सात दिन दस दिन हमने इकट्ठे गुजारे तो उनको कहानी समझ आ गई और उन्होंने कहा कि जब आपने कहा तो हमें अजीब लगा था, लेकिन हमें बहुत प्लेजेंट सरप्राइज मिला है कि आप you know so much about us. तो तुर्कों के साथ केमिस्ट्री, सुभान अल्लाह भाई।
ठीक है हसन साहब, प्रोग्राम का वक्त यहाँ पर ख़त्म हो गया। इसी नोट पर अपने व्यूअर्स से इजाज़त चाहेंगे। आपसे मुलाकात होगी इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीक। अल्लाह हाफिज़।